Welcome everyone, मैं हूँ प्रतिक्षा Guys इस पर जो मैं सीरीज स्टार्ट करने वाली हूँ वो एक सूपर हीरोस की सीरीज है जिसके अंदर आपको साइंस फिक्षिन, काफी सारा थ्रिल, क्राइम, एडवेंचिर, एक्शन सब कुछ देखने के लिए मिलेगा साथ ही में कुछ ऐसी सूपर नाचुरल पावर, वो भी टाइम ट्रेवल के साथ में जहां पे आपके दिमाग की बार-बार में एक्सराइज होने वाली है तो चले फिर बिना प्रतिक्षा कराए, आज एक नई सीरीज की शिरुवात करते हैं जसका नाम है था अमरेल अकैडमी, अब तक इसके तीन सीजन आ चुके हैं और हर सीजन के अंदर दस एपिसोड हैं सीरीज शुरू करने से पहले ही मैं आपको इस सीरीज की थोड़े बहुत ब्रीफ बता देती हूँ ये वो बच्चे हैं जिन्होंने एक ही वक्त पे पूरी दुनिया के अंदर 43 के काउंट के अंदर जन्म लिया था इन सब के माओं के बारे में कुछ नहीं बताया गया तो चलिए फिर बेना प्रतिक्षा कराया आज हम सभी लोग इस शांदर सीरीज की तरफ चलते हैं एपिसोड की स्टार्टिंग 1989 के टाइम लाइन से होती है जो कि रश्या की थी सीन एक स्विमिंग पूल का था जहां पे कहीं सारे लेडिज को एक साथ में ट्रीनिंग दी जा रही थी यहां पे एक लड़की और लड़का था जो कि एक दूसरे को आपस में लुक्स दे रहे थी साथ ही में लड़का के लड़की के पास में बैठ गया पहले लड़की थोड़ी शर्मा रही थी लेकिन बात में खुदी वो लड़के को किस करके पानी में जम कर दीती है कुछी सेकंड में पता चलता है कि पूल के अंदर हर तरफ बलड आ गया है साथ ही में वो लड़की अपने आप ही प्रेगनेंट हो गई है वो भी एक ही सेकंड में और उसके बाद उसने एक बच्चे को जन्म दिया पीछे नरेशन के अंदर हमें बताया जाता है कि उसी वक्त पूरी दुनिया के अंदर 43 बच्चों ने जन्म लिया है उस समय दुनिया का सबसे अमीर आदमी जिसका नाम सर हार्ग्रेव्स था वो इन बच्चों को अपने साथ रखना चाता था इसी के कारण उसने हर एक बच्चे की कीमत उसके माँ को चुका दी थी इन सभी बच्चों में से उसे साथ बच्चे मिल चुके थे इनी बच्चों के बारे में अब हमें आगे जाके इंड्रोडक्शन दिया जाता है पीछे से शुरुवात करते हैं इस लड़के के पास में कोई भी सूपर पावर नहीं थी अभी तक तो ये यही दिखाया जा रहा है साथ ही में ये वाइलन प्ले किया करती थी इस समय तक कोई भी बच्चा एक दूसरे के साथ में नहीं रहता था जिसके बाद हमें नमबर वन बच्चा दिखाया जाता है इस समय ये सारे बच्चे बड़े हो चुके हैं से पहले ही डियागो लोगों की मदद किया करता था नमबर थर्ड पे आती है ऐलिसन जो की एक सेलाबरेटी है रेड कार्पेट पे वो शो कर रही थी यानि कि वो एक बहुत बड़ी एक्ट्रिस बन चुकी है फोर्थ नमबर पे हमें क्लाउस दिखाया जाता है ये एक ड्रग एडिक्ट था साथ ही में चौरी चकारी भी करता था हॉस्टल के अंदर रहा करता था लेकिन जब भी उसे टाइम मिलता था ड्रग एडिक्ट होने की कारण वो वहाँ से चला जाया करता था नमबर फाइफ और नमबर शिक्स के बारे में अभी तक हमें नहीं बताया जाता है जिसके बाद एक साथ में इन पाचो बच्चों के पास में information आती है यानि कि लूथर को स्पेस में डियागो को एक TV चानल से अलिसन को उसकी सेक्रेटरी के थूँ क्लाउस जो कि अल्मोस्ट मर रहा था उसे ambulance के अंदर और साथ ही वानिया जो कि सड़क पे चल रही थी और सामने एक TV की शॉप के अंदर से इन पाचो बच्चों के पास में जो information आती है वो ये थी कि इनके father जिन्होंने इन सारे बच्चों को बड़ा किया है सर हारग्रिफ्स उनकी death हो गई है पाचों में से किसी को भी believe नहीं होता इस बात पे कि वो आखिर जिन्दा कैसे नहीं है इस वक्त तक हालांकि वो बूड़े थे लेकिन उन्हें कोई मार नहीं सकता था और इन्हें ये भी पता था कि कोई भी बच्चा वापस से मिलने के लिए नहीं आएगा जिसके बाद सेन उसी बड़े से मैंशन के अंदर शिफ्ट हो जाता है जाब ये सारे बच्चे बड़े हुए हैं हार ग्रिफ्स के साथ में इन सारे बच्चों के पिच्चर थी लेकिन एक एक करके बच्चे कम होते जा रहे थे सबसे इंपोर्टन चीज़ कि वानिया किसी भी पिच्चर के अंदर कभी थी ही नहीं उसके बाद गायब हुआ नंबर फाइफ जिसके बाद नंबर सिक्स यानि की बैन गायब हो गया था आखिर में सिर्फ चार बच्चे ही बच्चे थे वानिया आप तक मैंशन के अंदर पहुँच चुकी थी और हमें यहाँ पे इनके मॉम भी दिखाए जाती है जो कि थोड़ी सी अपसेट सी ही लग रही थी वानिया के सामने एलिसन थी वानिया को बिलीब नहीं होता कि अलिसन आखिर इतनी बिजी होने के बाउचूद भी अपने फादर के मरने की खबर सुनके यहाँ पे पहुँच गई है इसी समय याँ डियागो भी आता है साथ ही में लूथर का क्याना था डियागो से यानि कि उनका किसी ने मर्डर किया था लेकिन डियागो के पास में उनके मरने के रिपोर्ट थी वो अपने साथ ही लेकर आया था और वो कहता है कि उनकी मौत हार्ट इटेक से हुई है लेकिन Luther कहता है कि मैंने जब उनके pictures देखी थे तो उसके अंदर उनका monicle नहीं था वही चश्मा जो कि आँख की उपर लगा रहता है और जो कि Sir Hargreeves के पास में हमेशा रहता था जिसके बाद scene Vania के उपर shift होता है उसने एक biography लिखी थी या फिर हम कह सकते हैं कि अपने भाई भेनों से related जो भी उसके पास में knowledge थी या फिर कहें कि जो भी उसके पास में यादे थी उसने सब कुछ एक book में उतार दी थी उसने ये book अपने फादर यानि कि Sir Hargreeves को भी भीची थी पढ़ने के लिए लेकिन उन्होंने ये book शायद कभी नहीं पढ़ी ये बात Vania को Pogo आके बताते हैं Pogo Sir Hargreeves के साथ में बहुत पुराने टाइम से रहते थे ये उनके assistant भी थे और साथ ही में बहुत अच्छे दोस्त भी थे Pogo कहते है कि मैंने तो उने कभी ये book पढ़ते हुए नहीं देखा है लेकिन मुझे खुशे हुई कि तुम यहाँ पे वापस आई हो वानिया को भी ये बात पसंद नहीं थी कि उनके फादर उनसे कभी प्यार नहीं करते थे हमें past का एक scene दिखाया जाता है जहाँ पे mom सारे बच्चों को एक साथ में लेकि आती है sir Hargreeves के पास में लेकिन आज भी ये दिन वही था जब वो बच्चों को कोई भी reply नहीं करते इसी के साथ हम Alison को देखते हैं जो कि अपने फादर की उस रूम में पहुचती है जिस रूम के अंदर enter करने के लिए सभी को मनाई थी रूम के अंदर उसे किसी और की भी आहट होती है जहां पे हम क्लाउस को देखते हैं अब क्लाउस की तो आदत थी हर जगर चोरी चकारी करने की तो इस बार भी वो अपने फादर के कमरे के अंदर कुछ तो चीज़े ढूंड रहा था क्लाउस भी अलेसन को देखे खुश था और साथ ही में अपने फादर को गालिया दे रहा था कि अच्छा हुआ जो वो मर गए जो कि उसने अपने फादर की रूम से चुराया था लूठर आके आलिसन से मिलता है और आलिसन से उसकी life के बार में पूचता है क्योंकि आलिसन की शादी हो चुकी थी लेकिन इस समय आलिसन का डाइवास भी हो चुका था और उसकी बेटी की custody उसकी husband को मिल गए थी दियागा और क्लाउस को इस चीज में कोई इंटरस्ट नहीं था कि इनके फादर कैसे मरे हैं लेकिन लूथर सबको मॉनिकल वाला कॉंसेप समझाता है और साथ ही क्लाउस को कहता है कि उसे एक बार अपने फादर से बात करने चाहिए अब गाइस लूथर इतना जादा स्ट्र लेकिन लाउस इतना जादा ड्रिंग कर चुए था कि वो इस हालत में नहीं था कि वो अपने फादर से बात चीजित कर सके लूथर जब इसब इस बात के उपर जादा जोड देने लगा तो डियाए गो कहता है कि तुम्हारा कहने का मतलब क्या है कि क्या हम चैसे कि बाद है तो सब गुस्सा हो जाते हैं कि लूथर आकर यहां पर आके क्या कहना चाता है कि हम में से किसी ने हमारे फादर को मारा है इसी के कारण सारे मां से बाहर चले जाते हैं अब इन बच्चों का क्या पास था इसी के कारण कहानी 17 साल पहले शिफ्ट हो जाती है इस समय बैंक के अं देखते ही, देखते ही, या पर 5 पी आ जाता है, अब गाइस, नंबर 5 के बारे में हमें नहीं बताया है, लेकिन हमें या पर उसके थोड़े बच्पन की जलकी दिखाई गई है, कि कैसे उसके पास में टेलिपॉर्ट होनी की पावर है, इसी के साथ में नंबर 6 यानी की बैन् कि तुम special नहीं हो, इन सब बच्चों के पास में पावर्स है और तुमारे पास में कौई भी पावर्ण नहीं है, इसी के करण तुम नीचे नहीं जा सकती। यानि कि इन साथ बच्चों में से वानिया को अगर हटा दिया जाए तो superpowers के लिए ये 6 बच्च्च, तो superpowers के साथ में ही ये 6 बच्चे exist करते हैं. Sir Hargreeves पूरी दुनिया के सामने इन बच्चों को इंटर्डिउस करते हैं और इनकी कहानी भी बताते हैं और कहते हैं कि इन बच्चों की ट्रेनिंग अब मैं करूँगा साथ हमें ये बच्चे जहां पर रहते हैं उसका नाम है था Amrila Academy इसी के साथ हमें एक सीन दिखाया चाता है जा पर क्लाउस अपने फादर से बात करने की कोशिश कर रहा है। इसारे भाई भेनों के हाथ पेर हिलने लगते हैं ये लोग झूमने लगते हैं और उस डांस को इंजॉय करने लगते हैं ऐसा लग रहा था कि ये इसारे बच्चे पहले बहुत जोर से आवाज आती है। आया तो present time के अंदर है लेकिन काफी छोटा होके असल की अंदर इस उम्रे के अंदर वो गायब हो गया था और टेलिपोर्ट होके future में चला गया था आज की डेट में नंबर 5 की उम्रो 58 years की है लेकिन वो रहे एक बच्चा ही गया क्योंकि वो वापसे past में आया है उसे future के बा और सबसे जादा intelligent नंबर 5 ही था वो आते ही सबसे पहले कुछ खाता है और कपड़े change करने के लिए चला जाता है जब कमरे में जाता है तब भी उसे नंबर 5 वाले यानि की बच्पन वाले ही कपड़े मिलते हैं जिसकी बाद आके वो वानिया से बात करता है और कहता है कि हम इनके फादर का funeral का इसी के साथ हमें एक चीज़ और पता चलती है कि जो इनकी mom है वो काफी जादा जवान है और साथ ही में उन्हें पुराने चीज़े कुछ याद ही नहीं है यानि कि वो बार बार में कुछ चीज़ी भूल रही है टाइम था अब सबको कुछ ना कुछ ब करते थे बस उन्होंने हमारा इस्तेमाल किया इतनी देर में लूथर को गुस्सा आ जाता है और इन दोनों के बीच में बहुत गंदा वाला जखड़ा हो जाता है सब इन्हीं रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन जब पता चलता है कि यह दोनों रुकने वाले नहीं है तो हमें दिखाया जाता है कि कैसे सर हार गृफ्स इन सारी बच्चों के उपर एक्सपरिमेंट किया करते थे या फिर हम कह सकते हुने ट्रेनिंग दिया करते थे जिससे कि उनकी पावर्स के बारे में पता चल सके वो हर एक चीज को डाईरी में नोट किया करते थे साथ हमें हर बच्चे के हाथ पे उन्होंने एक Amrilla का Tattoo बन वाया था लेकिन Vania के हाथ पे ऐसा नहीं बनाया गया था इसी की करण वो हमारकर सि अपने हाथ पे Amrilla बना ले है रात भी हर बच्चे को एक्जामिन करने के लिए उनके सर पे चिप लगाई जाती है ताकि सपने में वो जो भी चीज सोच रहे हैं या फिर उनके दिमाग में जो भी चीज़े चल रही है वो सब कुछ सरहर गिफ्स नोट कर सकें अब यहाँ पे जब किसी भी बच्चे के अ ना तो तुमारे पास में लाइसेंस है और ना ही तुमें गाड़ी चलानी आती होगी लेकिन नमबर फाइफ असल के अंदर 58 येर्स का था जिसे सब कुछ आता था डियागो को भी इस जगह पे रुखने में कोई इंट्रेस नहीं था और क्लाउस कहता है कि तुम अगर जा रहे हो तो मुझे भी छोड़ दो एक तरफ नमबर फाइफ चला जाता है वहीं पर डियागो और क्लाउस भी चले जाते हैं वानिया तो चली ही गई थी ये सब कुछ लुत और अपने विंडो से देख रहा था साथ ही में हमें उसकी हाथ का सीन दिखाया जाता है जो कि इस स साथ हम नमबर फाइफ को देखते हैं जो कि ये कॉफी शॉप के अंदर आ गया था वहाँ के वेटरेस को बिलीव नहीं था कि ये बच्चा खेर कॉफी क्यों मांग रहा है लेकिन उसके पास बैठा जो आत्मी है वो नमबर फाइफ की का पेमिंट करके वहाँ से चला जाता है और बाहर जाने से पहले वो खुद के हाथ में लगी हुई चिप को भी निकाल के वहीं पे फैक देता है जिसके बाद हमें डियागो दिखाया जाता है और उसी के हाथ में वो मौनिकल था जिसके बारे में लूथर क्या रहा था डियागो उस मौनिकल को पानी के अंदर फ क्योंकि उसे सबसे ज़ादा ट्रस्ट वानिया पे ही था वो कहता है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है मैं जब फ्यूचर के अंदर गया था तो वहाँ पे मैंने बहुत बुरी बुरी चीज़े देखी पूरी अर्थ डिस्ट्रॉय हो चुकी थी वहाँ पे कुछ भी नहीं ब पा रहा था लेकिन वो पास्ट में इसी लिए आया है ताकि वो फ्यूचर की चीज़ों पर कंट्रोल कर सके वानिया को ये बाते समझ में नहीं आती और आप वो उससे आगे की चीज़े पूछने लगती है क्या आखिर ये सब कुछ हुआ कैसे और इसी के साथ गाईज ये सब्सक्राइब ये खत्म हो जाता है तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से सेकेंड एपिसोड में तब तक के लिए टाटा